आपका समय पहले गया है दो तिन मिनिट बोलिएगा को बढ़ावा देने के लिए उसको लोगों को सब्दाएं नजदीक से मिने इसके लिए और दूसरा था और यूनि लेटरली पार्लिमेंटरी अफेर्स मिनिस्ट आप ने उसको तीन घंटे कर दिया मैंने सुबा भी बताया था कि अगर पार्टी का काटना है दूसरी पार्टी इसका मत काटो तो उसकी वज़े से सारा टाइम टेबल गड़बड हो गया जहां हमने एक एक मेंबर को पंदरा पंदरा मिनिट रखे थे या दस-दस मिनिट थे अब तीन मिनिट में कनवर्ट लिए अब जब बड़े आराम से शामती से सदन चल लहा था तो क्या फिकर थी कि वह दो गंटे और चड़ता तो हमारे जो आज दिन के लिए छे गंटे बज़े थे आपने एक दम उस पो स्लैप लगा दिया तीन गंटे कम कर दिया कल आठ गंटे चल तकरिमन साथ गंटे चला था या छे गंटे चला था छे गंटे आज बागा थे तो उसकी वज़ा से पुरा गड़बड हो गया अब जो होगा ठीक है बोड़ी मानी मंत्री जी नहीं इसको दो भागों में बाटा है स्वास के जिए उसमें एक पहला है स्वास केंद्रों को बढ़ावा जिसमें लोगों को स्वास संबंदी सुदा नजदी की से उपलब दो और दूसरा है दस करोड गरीब लोगों को पांच लाग की सुदा मैं दूसरे बिंदू के उपर जाना चाहता हूँ जो कि बहुत ही प्रचारित किया जा रहा है कि ये बहुत बड़ा मात्पूर्ण बिंदू है लेकिन अगर इसके आकड़े देखे जाएं तो इसमें इस सा जाल किया जो स्वास्त के लिए बजट ऑलोकेट किया गया है वह बावन हजार आठ सो करोड उपयका किया गया है जबकि पिछले साल इसका बजट वजट एक आवन हजार 280 करोड था तो यानि केवल 1250 करोड उपया इस बजट में बढ़ाया गया है दूसरी तरफ तो यानि एक परसेंट आप जनता से लेंगे और उसको फिर इसी चीज़ को गरीबों में बाटेंगे तो ये आपने कोई उसका इस सरकार ने उसमें कोई अपना कॉंट्रिबूशन नहीं दिया है जनता से वसूल के जनते ही को वापिस करने की बात है और वो भी ये पूरा नह आने के लिए कहा गया है और उसके लिए 1200 करोड रुपे उन्होंने अलोकेट किये हैं यानि कि एक सेंटर बनाने में 80,000 रुपे अभी जो सब सेंटर चल रहे हैं मानियों सभावती जी वो सारे के सारे सेंटर ना उसमें रख रखाओ है ना उसके अंदर कर्मचारी है ना उ उसी को ठीक कराएं उसी में वो पैसा लगाएं इसमें एक नई चीज़ करके क्या फाइदा हो रहा है एक मिनिट दो मिनिट जी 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 अब सर्क जिस देश में बी आडी मेटकल कॉलिज जैसे गोरकपुर में हुई कि सैकड़ों बच्चे एक साथ मरे वहां पे औक सीजन की कमी वहाँ पैसे नहीं दिये जा रहे हैं इस तरह के देश में इस आस्त के लिए उन चीज़ों के उपर ज्यादा ध्यान देना चाहिए राधा ये लुभाववी चीज़े दिखाएं और वो पूरी ना कर सके क्योंकि पिछले साल दो साल पहले के बजट में भी यही तरह का एक प्रोवीजन किया गया था एक लाग रुपए का उन्होंने बीमा कहा लेकिन आज तक वो थीस हजार के बीमे से उपर नहीं चल लाए दूसरा मेटर जो हमारा है वो है कि वित मंत्री जी ने अपने बाद्यक के भाशन में कहा कि प्रदान मंत्री आवास योजना के अंद से 93 लाग मकान बन चुके हैं लेकिन मुझे यह नहीं समझ में आ रहा है कि आखड़े इनके पास आ कहां से रहें क्योंकि जो लोकसभा में एक सवाल किया गया उसका जवाब जब दिया तो उन्होंने बताया कि अभी तक केवल 21 लाग मकान केवल बने हैं तो इस तरीके से य खुटी हैं इसमें कुछ नहीं है सिर्फ इंदा को गुम्रा किया जा रहा है दूसरा सर इन्होंने अपने बजट में एक रियल स्टेट के पॉइंट में यह रखा कि जो जमीन के दाम सिविल सर्किल रेट के इसाब से होंगे उसमें आगर इंकम टैक्स में 5% का डिफरेंस ह होगा तो वो मान लिया जाएगा अगर दिल्ली को देखें यहां पे जमीनों के दाम जो हैं वो बहुत कम हो चुके हैं और सर्किल रेट बहुत जादा है तो अगर किसी भी शहर का सर्वे कराईएगा तो यही हाल है अब गरीब आत्मी या कोई भी आत्मी एक मकान खरीदे स्टैंप ड्यूटी जादा दे उसके पास इंकम टैक्स भी जादा दे तो इसके लिए इसमे कोई प्रवीजन ऐसा होना चाहिए था कि वो पाद दन्यवाद उसका एक सर्वे कराके पाद से 10 पर देखें धन्यवाद श्रीयन गोकुल कुष्णन